हेलो व्यूअर, सब्सक्राइब करें इस चैनल टीच एक्स्ट्रा को और क्लिक करें इस बेल आइकन को ताकि आप देख सकें हमारी वीडियो।
कैसे हो आप सब? मैं नितेश, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके इस चैनल टीच एक्स्ट्रा पे। तो आज ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ आया हूँ जीके का, और ये पार्ट थ्री है, ठीक है। पार्ट वन पार्ट टू जिन्होंने नहीं देखा है डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, वहाँ से आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। तो इसमें टॉप टेन क्वेश्चन होगा, तो ये सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलिए आइए शुरू करते हैं पहला क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, ऑपरेशन दुर्गा का शुभारंभ कब हुआ था? तो ऑपरेशन दुर्गा का शुभारंभ फोर्टीन अप्रैल 2017 को, मतलब ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, फोर्टीन अप्रैल 2017। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? तो विश्व प्रेस यहाँ पे है, स्वतंत्रता नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, प्रेस है, तो ध्यान देना है क्वेश्चन को। तो विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस दो मई को मनाया जाता है, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। विनोबा भावे द्वारा स्थापित पवनार आश्रम कहाँ स्थित है? इसका option number C right answer हो जाएगा, महाराष्ट्र में ये स्थित हो। यह वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार का कौन सा राज्य उत्तर वैदिक काल का एक महत्वपूर्ण राज्य था? तो यहाँ पे देखिए बिहार का राज्य पूछा है जो उत्तर वैदिक काल का एक महत्वपूर्ण राज्य बना हुआ था, तो उसका कौन सा हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा मगध, मगध राज, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसका? Option number C is right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुल्ला बहवानी कहाँ का यात्री था? मुल्ला बहवानी कहाँ का यात्री था? तो option number D is right answer, Iran का, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ईरान का था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्य रूप से बिहार निम्न में से किस नदी से निकलता है? तो ये तो बेसिक क्वेश्चन है, सभी को पता होगा, बिहार किन में नदी में से निकलता है, मतलब इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा, गंगा तट नदी पे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक चुनाव याचिका तय कर, करने की शक्ति किसमें निहित है? एक चुनाव याचिका तय जो होता है वो किसके द्वारा निहित होता है, मतलब किसको शक्ति होती है, तो किसको? तो option number A right answer हो जाएगा, उच्च न्यायालय, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट नहीं होगा, ये बात ध्यान में रखना है, उच्च न्यायालय हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेखावटी के प्रसिद्ध नृत्य का क्या नाम है? शेखावटी के प्रसिद्ध नृत्य का क्या नाम है? तो ये option number B right answer हो, ऑप्शन नंबर सी होगा, सॉरी दोनों में बी हो गया है, ऑप्शन नंबर सी गीदर होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? सबसे ऊंचा जलप्रपात, तो सबसे ऊंचा जलप्रपात है जोग फॉल्स, ठीक है, जोग फॉल्स।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने कहा था राम और रहीम एक ही ईश्वर के दो अलग अलग नाम हैं? राम और रहीम एक ही ईश्वर के दो अलग अलग नाम हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, ऑप्शन नंबर सी कबीरदास। तो ठीक है, ये था टॉप टेन क्वेश्चन। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक कर दें ताकि आपको सारी रेगुलर अपडेट मिलती रहे। Thank you.